दोस्तो एक और जहां आटोमोबील कमपनीज अपनी डिलर्शिप और प्लांट्स के में प्रोडक्शन धीरे धीरे शुरू कर रहे हैं वहीं लॉगडाउन के दौरान कुछ कमपनीज अपनी आने वाले मॉडल्स की टेस्टिंग भी शुरू कर दी है दोस्तो अब लॉगडाउन के चलते एक बार 2020 महिंद्रा थार की टेस्टिंग के दौरान कुछ इमेजेज लीक हुई है और इन इमेजेज में इसकी पिछली सीट्स को देखा जा सकता है और दोस्तो इस न्यू जनरेशन थार के बारे में एक चीज़ जो हमें पहले से ही पता थी कि इसके soft top और hard top दोनों ही options में हमें इसका traditional boxy look देखने को मिलेगा अब दोस्तो इस जो नई लीक इमेजेज सामने आई है मेहनरा थार से related इनमें हम साफ देख सकते हैं कि इसमें हमें चौकोट IP खिटकियां देखने को मिलेंगी दोनों ही side और ये भी possibilities है कि इसमें आपको sliding windows देखने को मिल सकती है अब ये जो images leak हुई है इसमें जो सबसे पीछे की road दी है उसमें हम देख सकते हैं कि seats जो है वो आमने सामने की facing की तरफ है तो ये चीज जो है वो present generation thar से ही ली गई है क्योंकि उसमें भी seats इसी तरीके की आपको देखने को मिलती है आपको बता दे कि ये जो new generation thar टेस्टिंग के दौरान देखी गई है इसमें आपको halogen headlamps, five spoke alloy wheels, नए bumper, wing mirrors और fender mounted turn indicators दिये गए है और ये जो new generation thar टेस्टिंग के दौरान देखी गई है ये top variant है और इसमें आपको काफी ज़ादा boxy look मिलता है जो की typical boxy look है महिंद्रा थार का और इस boxy look की वज़े से ये काफी ज़ादा बड़ी नज़र आ रही है और जो new generation thar की interiors की photo है भी वो ज़ादा काईदे से सामने नहीं आई है लेकिन माना जा रहा है कि इसके interiors में भी हमें काफी ज़ादा changes देखने को मिलेंगे और इसमें include हो सकते हैं better quality के upholstery, premium seats, front facing rear seats, सभी models में touchscreen infotainment system, auto climate control और इसी के साथ हमें कई advanced features भी इसमें देखने को मिल सकते हैं और वहीं safety के लिहाद से ऐसा माना जा रहा है कि इसमें आपको dual front airbags, rear parking sensor, speed alert system और ऐसे ही features देखने को मिल जाएंगे तो दोस्तो new generation thar का हम सबको बेसबरी से इंतिजार है और जल्दी हम उम्मीद करते हैं कि इसे launch करें महिंद्रा इंडियन market में और इसके बारे में जो एक चीज़ confirm हो चुकी है वो है इसके power specifications तो अगर power specifications के बारे में आपको बताएं तो नई generation महिंद्रा थार में आपको company के petrol engine और diesel engine दोनों ही देखने को मिलेंगे जो की BS6 compliant होंगे और इसमें आपको petrol engine के लिए 2.0 liter का turbo M stallion petrol engine देखने को मिलेगा और वहीं अगर diesel engine की बात करें तो इसमें आपको turbo 2.2 liter diesel engine देखने को मिलेगा और इन सब चीज़ों के साथ ये combine की जा सकती है 6 speed manual gearbox के साथ तो दोस्तो ये थी सारी नई जानकारी जो की अब तक हमारे सामने आई है और हमें जैसे ही कुछ भी नए अपडेट मिलता है इसके बारे में तो हम आपको एक वीडियो की थूरू तुरंत ही अपडेट करेंगे दोस्तो चलते चलते आप लोगों से एक request थी कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करिएगा और चैनल को प्लीज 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 सब्सक्राइब कर दीजेगा क्योंकि दोस्तो बहुत ही जादा महनत लगती है मुझे ये वीडियो बनाने में और अगर आप इसे थोड़ा सा अप्रिशेट कर सकेंगे तो वो मेरे लिए बहुत ही माहिन रखता है तो दोस्तो आप लोगों की क्या रहा है नियू जेनरेशन थार के बारे में कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलिएगा तो चलिए दोस्तो अट लास थैंक यू फो वाचिंग राइट सेफ और अंटेल नेक्स वीडियो गुड़ बाई